जय हिंद दोस्तों, Rakshit khanna के इस चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपको चार जानकारियां दूंगा, जैसा कि आप पीछे बोर्ड पर देख रहे हैं, और इसी के रिगार्डिंग कुछ लेटर है, कुछ नोटिफिकेशन है, वो भी मैं आपको साइड में दिखाऊंगा, वो भी आप चेक करेगा। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले एक छोटी सी गुजारिश करूंगा, अगर आप पहली बार मेरा चैनल देख रहे हैं या फिर वीडियो देख रहे हैं तो आप मेरा चैनल सब्सक्राइब कर सकते हैं, क्योंकि दोस्तों वेलफेयर से जुड़ी जो नई नई जानकारी आती है, नए नए मुद्दे उठते हैं, वो आपको समझाए जाते हैं इस चैनल के माध्यम से, और pension से रिलेटेड जो प्रॉब्लम आती है उसका भी सोल्यूशन किया जाता है टाइम टाइम पर। तो दोस्तों तमाम जानकारियां पाने के लिए और अपनी pension का सोल्यूशन लेने के लिए आप मेरे चैनल से जुड़ सकते हैं या फिर चैनल सब्सक्राइब कर सकते हैं, जिसका नाम है Rakshit khanna। चलते हैं दोस्तों पहली इंफॉर्मेशन की तरफ। जांच करने पर पता चला है कि कुछ रैंक का एरियर कम दिया गया है पहले सीपीपीसी बैंक ने सर्कुलर 568 का। जी हां दोस्तों, जैसा आपको पता है काफी पेंशनर को सर्कुलर 568 का एरियर दिया गया पहले। अब दोस्तों कुछ ऐसे पेंशनर हैं जिनको कम एरियर पे हुआ, जिसमें नायक रैंक था, सिपाही रैंक था, हवलदार रैंक था, यानी जितना एरियर इनका बनना चाहिए था उतना पे नहीं हुआ, कुछ कम अमाउंट इनको पे हो गया। तो दोस्तों डिफरेंस आ रहा है, किसी का 10,000, 15,000, 25,000, 30,000, इतना डिफरेंस आ रहा है। तो दोस्तों मैंने उनका एरियर कैलकुलेट किया तो इनका एरियर ज्यादा बन रहा है कई रैंक का, और पहले इनको मिल गया कम एरियर। तो दोस्तों इसकी कार्रवाई कैसे होगी? कुछ पेंशनर की मैं कार्रवाई कर रहा हूं सीपीपीसी बैंक के थ्रू। मैं डायरेक्ट स्टेटमेंट मांग रहा हूं सीपीपीसी से, जिस भी बैंक के पेंशनर हैं जिनको पहले पे हुआ। तो दोस्तों डायरेक्ट मैं स्टेटमेंट मांग रहा हूं एरियर शीट की, जो इनको पहले पे हो गया, तो उसके हिसाब से मैं अपनी एरियर शीट बना रहा हूं और फिर मैं देखूंगा कितना डिफरेंस अमाउंट आ रहा है, कितना मिलना चाहिए। फिर इसी पे मैं नॉट पेमेंट सर्टिफिकेट बनवाऊंगा और वो डायरेक्ट भिजवाऊंगा मैं स्पर्श को, ताकि जो डिफरेंस अमाउंट है वो फिर स्पर्श पे कर सके। तो दोस्तों आजकल के टाइम में जागरूक होना बहुत जरूरी है, और दोस्तों जागरूक आपको कराया जाता है इस चैनल के माध्यम से, ताकि आप अपना हक ले सके, सही हक ले सके, जो आपको नुकसान हो रहा है उसकी भरपाई हो सके। तो दोस्तों अगर आपको भी कम मिला है तो आप नीचे comment करिए। पहले तो आप ये बताइए कि आपको मिला कितना है, फिर मैं अपने हिसाब से देखूंगा कि आपकी बेसिक के हिसाब से कितना आपको मिलना चाहिए था डी लिंकिंग का एरियर, 568 का एरियर। आप नीचे comment करके बताइए, फिर मैं रैंडमली चेक करूंगा आपका एरियर। अगर आपको ज्यादा मिलना चाहिए था और आपको पहले कम मिल गया तो उसके जो डिफरेंस का एरियर है वो मैं आपको दिलवाऊंगा, और कैसे कार्रवाई करनी है ये भी बताऊंगा। फिर दोस्तों मैंने स्टेटमेंट शीट मंगवाई सीपीपीसी से जांच करने के लिए। जी हां दोस्तों, मैंने कुछ पेंशनर की कार्रवाई करी है डायरेक्ट सीपीपीसी बैंक से, कुछ लेटर भी फॉरवर्ड कराई गई है पेंशनर के हाथों, ताकि वो एरियर शीट मिल पाए और ये पता लग पाए कि कैसे उन्होंने कैलकुलेशन करी है और जो एरियर दिया है अकाउंट में वो किस तरीके से दिया है। दोस्तों पेंशनर सीपीपीसी के थ्रू कार्रवाई कर सकते हैं, ये उनका हक है। अब डायरेक्ट ये नहीं है कि स्पर्श उन्हें चिट्ठी लिखेगा या फिर कुछ दूसरे तरीके से होगा, नहीं, आप जा सकते हैं सीपीपीसी के थ्रू कार्रवाई करने।
चलते हैं दूसरी इंफॉर्मेशन की तरफ। पेंशनर ने मांगा आरटीआई के जरिए जवाब स्पर्श से। जी हां दोस्तों, एक पेंशनर थे जिन्होंने सीधा आरटीआई के जरिए स्पर्श से जवाब मांगा। अब पेंशनर की प्रॉब्लम क्या थी, क्यों आरटीआई के थ्रू जवाब मांगा पेंशनर ने, यह भी जानते हैं। स्पर्श ने बताया टेक्निकल गलती की वजह से नौ लाख छियानवे हजार आठ सौ नौ की रिकवरी शुरू कर दी गई थी। जी हां दोस्तों, इन पेंशनर की रिकवरी करनी स्टार्ट कर दी और कितने अमाउंट की, नौ लाख छियानवे हजार आठ सौ नौ अमाउंट की, इतने टोटल अमाउंट की रिकवरी करना स्टार्ट कर दी। केस क्या था, इस मुद्दे की जांच की जा रही है, यानी स्पर्श अब कह रहा है कि इस मुद्दे की हम जांच कर रहे हैं, इसे जल्दी सुलझा लिया जाएगा, हमारे पास आपके पेमेंट का रिकॉर्ड नहीं है दिसंबर 2014 रिटायरमेंट तक का। इनका कहना है कि हमारे पास आपका पेमेंट का कोई रिकॉर्ड नहीं था, इस वजह से आपकी रिकवरी हमने बांध दी। कितने लाख की, नौ लाख छियानवे हजार आठ सौ नौ की। पेंशनर को कहा है कि सारा रिकॉर्ड दीजिए अपने भुगतान से संबंधित, तब कुछ हो पाएगा। यानी स्पर्श को कुछ पता नहीं है कि किस तरीके से पहले पेमेंट हुआ या फिर कैसे आपको pension स्लिप मिली, कुछ भी नहीं पता, और इतने मोटे अमाउंट की रिकवरी बांध दी। दोस्तों इनका केस था कम्यूटेशन का, यानी 15 साल बाद भी इनका कम्यूटेशन रिस्टोर नहीं हुआ, इनको पैसा मिलता रहा, फुल pension मिलती रही और इतने जबरदस्त अमाउंट की रिकवरी बांध दी कि जिससे पेंशनर भी भुगतान ना कर सके। अब पेंशनर को दिक्कत हो रही है। दोस्तों अब पेंशनर से मांगा गया है रिटायरमेंट के बाद की सारी pension स्लिप, साइड में आप लेटर भी चेक कर सकते हैं। कम्यूटेशन के पेमेंट की डिटेल्स मांगी गई है, कम्यूटेशन राशि की वसूली शुरू होने की डेट मांगी गई है, अन्य कोई दूसरा रिकॉर्ड मांगा गया है कम्यूटेशन परिवर्तन का, जो कम्यूटेशन चेंज हुआ जिस बेस पर इनको अलग-अलग अमाउंट मिला, जिस जिस चीज का इनका अलग-अलग अमाउंट बना उसके हिसाब से कितनी इनकी रिकवरी बनी, सारा कुछ मिला जुला के इनकी रिकवरी बांध दी नौ लाख छियानवे हजार आठ सौ नौ की। अब दोस्तों इसमें पेंशनर की क्या गलती है? अब इतना मोटा अमाउंट क्या रिकवर करना होगा पेंशनर के थ्रू, ये सोचने वाली बात है। इसमें पेंशनर की कहीं कुछ गलती नहीं है। अब स्पष्ट कह रहा है कि हमारे पास कुछ रिकॉर्ड नहीं है, आपके पास रिकॉर्ड नहीं था क्योंकि माइग्रेशन नहीं हुआ था स्पर्श पे, लेकिन जहां पर रिकॉर्ड था कम से कम आप कॉरेस्पॉन्डेंस तो करें। अब दोस्तों सारा कुछ कॉरेस्पॉन्डेंस करना पड़ेगा पेंशनर को, और हो सकता है कि इतने लाख की रिकवरी पेंशनर को देनी पड़े। तो दोस्तों हम ये चाहते हैं कि किसी तरह इनकी रिकवरी ना बने, और हो सकता है कि कुछ एविडेंस लगाने पड़े जिससे इनकी रिकवरी कुछ हद तक कम हो सके या फिर ना दिलवाई जाए। तो दोस्तों देखते हैं इसका सेटलमेंट कब होता है और देखते हैं कि पेंशनर इसमें क्या करता है। चलते हैं दोस्तों अगली इंफॉर्मेशन की तरफ। तीसरी इंफॉर्मेशन, अमृत विचार न्यूज की खबर, पुरानी pension बहाली पर रक्षा मंत्री जी ने कहा कर्मचारियों के हित में होगा फैसला। जी हाँ दोस्तों, एक न्यूज़पेपर है अमृत विचार, इन्होंने कहा है कि पुरानी pension बहाली पर रक्षा मंत्री जी ने कहा है कि कर्मचारियों के हित में फैसला होगा। यानी रक्षा मंत्री जी मान रहे हैं कि कर्मचारियों को पुरानी pension देनी चाहिए, लेकिन पूर्व सैनिकों का क्या होगा जो इतने सालों से धरना प्रदर्शन कर रहे हैं? आपने उनकी मांग तो उठाई नहीं, आप पुरानी pension बहाली की मांग कर रहे हैं। Indian public service employees federation के प्रतिनिधि मंडल ने दिल्ली में मुलाकात की रक्षा मंत्री जी से। जी हां दोस्तों, Indian public service employees federation के जो प्रतिनिधि मंडल है, जो लोग हैं, उन्होंने रक्षा मंत्री जी से मुलाकात की। छह सदस्यीय प्रतिमंडल ने रक्षा मंत्री से भेंट कर मांगों का ज्ञापन सौंपा। और दोस्तों, एक इसमें मांग थी कि पुरानी pension देना कर्मचारियों को, तो रक्षा मंत्री जी कह रहे हैं कि हम सोच विचार विमर्श करके और सरकार ऐसा कर सकती है। यानी जो पूर्व सैनिकों की मांग है उस पर तो ध्यान नहीं दिया जा रहा, जो मेन मुद्दा है गलतियों को सुधारना OROP की या फिर कुछ और मांगे मानना, उस पर ध्यान नहीं है, बल्कि कह रहे हैं कि पुरानी pension जो योजना है उसे लागू करवाएंगे। दोस्तों ये तो अच्छी बात है, जिनको मिलना चाहिए फायदा उनको मिल जाएगा, लेकिन जो बेचारे पूर्व सैनिक धरना प्रदर्शन कर रहे हैं उनका क्या होगा? ये एक दुखद है। तो इसलिए मैं ये चाहता हूं कि जो हमारे माननीय रक्षा मंत्री जी है वो पहले पूर्व सैनिक की बातें सुने, उनकी मांगों पर ध्यान दे, तभी कुछ आगे कदम बढ़ाए। मेरा ऐसे आग्रह है। बाकी आपके क्या विचार है आप नीचे comment कर सकते हैं। चलते हैं लास्ट इंफॉर्मेशन की तरफ। त्रिपुरा सरकार ने स्टेट के कर्मचारियों pension भोगियों के लिए DA में 5% की बढ़ोतरी करी। और दोस्तों ये जो खबर है ये हर एक सेंट्रल गवर्नमेंट के पेंशनर के लिए नहीं है, सिर्फ त्रिपुरा सरकार ने स्टेट के कर्मचारियों के लिए, स्टेट के कर्मचारियों के लिए pension भोगे के लिए DA में 5% की बढ़ोतरी करी। साइड में आप न्यूज भी चेक कर सकते हैं। इसकी घोषणा त्रिपुरा के chief minister doctor Manik Saha ji ने करी। इसका बेनिफिट कर्मचारियों pension भोगियों को 1 जनवरी 2024 से मिल पाएगा। दोस्तों ये तो घोषणा कर रहे हैं 5% होने की, अब ये पता नहीं कि किस तरीके से इन्होंने ये आंकड़े लिए और ये घोषणा करी है 5% की, लेकिन AICPI के आंकड़ों के बेस पर जो आपका DADR बढ़ने वाला है वो बढ़ेगा 4%, 46 से वो 50% होगा दिसंबर 2023 तक के आंकड़ों के बेस पर। तो दोस्तों ये न्यूज कुछ अलग हो सकती है, इनका जो परसेंटेज है बढ़ने का वो कुछ और हो सकता है स्टेट गवर्नमेंट के एम्प्लॉय के लिए या फिर पेंशनर के लिए, लेकिन सेंट्रल गवर्नमेंट के एम्प्लॉय के लिए उनका 4% बढ़ोतरी हो सकती है। 4% की बढ़ोतरी निश्चित की जा सकती है भारत सरकार के द्वारा कैबिनेट मीटिंग में, ऐसा मेरा कहना है।
तो दोस्तों ये कुछ चार इंफॉर्मेशन थी जो मैंने आपको समझाई। आपके क्या विचार है आप नीचे कमेंट कर सकते हैं और अपनी राय रख सकते हैं। कुछ पूछना हो तो आप नीचे कमेंट कर सकते हैं। ऐसी दोस्तों वेलफेयर से जुड़ी नई नई जानकारी मैं आपको देता रहता हूँ टाइम टाइम पर, और आपकी परेशानी जो है pension पे वो भी कई बार सुनता हूँ जैसा मुझे टाइम मिलता है। तो दोस्तों हर एक टाइप की इंफॉर्मेशन पाने के लिए, अपनी प्रॉब्लम का सोल्यूशन लेने के लिए आप मेरे चैनल से जुड़ सकते हैं या फिर चैनल सब्सक्राइब कर सकते हैं, जिसका नाम है Rakshit Khanna. Thank you so much.